नमस्कार, स्वागत है आपका और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel remake EDUPath। शिक्षकों की ट्रांसफर और पोस्टिंग रैंडमाइजेशन के माध्यम से होगी, यानी रैंडमाइजेशन के आधार पर विद्यालय आवंटित किया जाएगा। इस वीडियो का जो मूल उद्देश्य है ये यही है, क्योंकि जैसे रैंडमाइजेशन शब्द आया है बहुत सारे लोगों के कान खड़े हुए हैं, कान खड़े हुए हैं कि जब रैंडमाइजेशन से जब विद्यालय आवंटित किया जाएगा तो ये अप्लाई का क्या मतलब है, खासकर पुरुषों में जहां उनको बस गृह अनुमंडल छोड़ के और जगह की बात कही गई है और विकल्प की बात है। तो विकल्प अगर हम तो विकल्प कहां तक विकल्प लेगा, कहीं ऐसा नहीं कि जिला ही करा लिया और अलग-अलग अनुमंडल में भेज दिया, रैंडमाइजेशन करेगा। तो विद्यालय आवंटन की बात कर रही है। आप वीडियो को पहले ये देख लीजिए कि इस विद्यालय शब्द को याद रखिए, आपको विद्यालय आवंटित किया जाएगा रैंडमाइजेशन से। तो इस वीडियो में इस चीज को मैं वेरीफाई करूंगा, साक्ष्य के माध्यम से अखबार के खबर की भी देखेंगे बात, और क्या है इसके पीछे का तर्क उसको देखेंगे। मैं पहले आपको यह बता दूं कि बिल्कुल जो विद्यालय में जो आपका जो आवंटन होगा, आपका पदस्थापन होगा, आपको जब विद्यालय आवंटित किया जाएगा और आपको जो पदस्थापित कर किया जाएगा, स्थानांतरण आपका होगा, वो बिल्कुल रैंडमाइजेशन के माध्यम से होगा। ये कोई बिल्कुल नई बात नहीं है। तो आप कहेंगे कि पहले तो आप कुछ और कह रहे थे, मैं पहले भी कह रहा था, आज भी वही कह रहा हूं कि रैंडमाइजेशन से होगा, लेकिन कहाँ किस स्थिति तक पहुंचने के बाद रैंडमाइजेशन का प्रोसेस शुरू होगा, तो इस वीडियो के माध्यम से हम उन सब चीजों को जानेंगे। पहले देख लेते हैं कि खबर क्या है। खबर कुछ और आज लगी है अखबारों में, वो है सॉफ्टवेयर के माध्यम से शिक्षकों का स्थानांतरण की उसकी तैयारी हो रही है। ये कहा गया है कि शिक्षकों के ट्रांसफर पोस्टिंग को मासांत तक आपको कर लिया जाएगा। ये शिक्षकों के जो ट्रांसफर पोस्टिंग का जो सॉफ्टवेयर है ये मासांत तक इसको कर लिया जाएगा। आवेदन के लिए एक माह का समय मिलेगा। आगे है कुछ और बात, ये कुछ कोई और खबर है, उस खबर से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं कि देखते हैं कि क्या है खबर और क्या है प्रमाणिक। कैसे मैं कह रहा हूं कि रैंडमाइजेशन के माध्यम से होगा, तो रैंडमाइजेशन में फिर हम इधर उधर तो नहीं हो गए, नहीं, रैंडमाइजेशन से ही होगा, विद्यालय आपको आवंटित उसी से होगा। तो कैसे रैंडमाइजेशन होगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, कौन से बिंदु के बाद रैंडमाइजेशन का जो प्रोसेस है उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या है खबर, इसकी क्या है सच्चाई। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको जरूर कहूंगा, यदि वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आया तो जरूर लाइक कीजिए। मैं पहले बिल्कुल नहीं कहता हूं कि लाइक कीजिए, वीडियो का कंटेंट पसंद आता है, मेरी मेहनत आपको लगता है कि मेरी मेहनत सार्थक है, तो आप मुझे लाइक करके बस मुझे मेरा मेहनत आना जरूर देंगे। आशा है आपको वीडियो अच्छा लगेगा, मेरा प्रयास अच्छा लगेगा। आइए देखते हैं, पहले खबर को देखते हैं, ये क्या है खबर, कह क्या रहा है। अब खबर, खबर ये लगी है, इसको हम बहुत शॉर्ट में पढ़ेंगे। ये जो खबर आपको लेफ्ट साइड में ये जो दिख रहा है, इस खबर में कहा गया है कि जो पदस्थापन वाला, बीच बीच में पढ़ूंगा इसको, स्थानांतरण पदस्थापन करने वाला सॉफ्टवेयर वर्तमान अक्टूबर माह के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगा और स्थानांतरण पदस्थापन हेतु आवेदन के लिए शिक्षकों को एक माह का समय दिया गया है। बिल्कुल ये जो खबर है एक उच्च पदस्थ सूत्र के अनुसार अखबार ये निकाला है और उन्होंने बताया है कि अक्टूबर के माह अंत तक सॉफ्टवेयर बन के तैयार हो जाएगा, ऊपर वाली बात ही। और अभी जो निर्माण की प्रक्रिया चल रही है नवंबर तक आके बात की जाएगी। अगले पैराग्राफ में क्या कह रहे हैं कि निर्माण कार्य पूरा होने के बाद सॉफ्टवेयर का ट्रायल होगा, उसके बाद स्थानांतरण पदस्थापन के लिए शिक्षकों से आवेदन लिए जाएंगे। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप पेपर की कटिंग की क्यों बात बताते हैं, कि बहुत सारे लोग हैं जिसके पास पेपर्स पहुंच नहीं पाते हैं, कि कटिंग पहुंच नहीं पाते हैं, वो देख नहीं पाते हैं, लेकिन यूट्यूब पे जब भी शाम को फुर्सत में होते हैं तो यूट्यूब पे बैठते हैं तो वहां से वो खबर उनको मिल जाती है। ये है कारण आपको पेपर कटिंग तक आपको पहुंचने के लिए और पेपर कटिंग के माध्यम सूचना आप तक पहुंचाने के लिए। और ऐसा नहीं कि पेपर कटिंग से ही मैं चीजों को प्रमाणित कर दूंगा, उसके पीछे तर्क भी लेके जरूर आता हूं, लेकिन अखबारों को भी लेके चलना है, बहुत सारे लोगों को अखबार पे भरोसा होता है। तो यहाँ यही कहा गया कि पदस्थापन और स्थानांतरण के लिए शिक्षकों से आवेदन लिए जाएंगे, अभी बात कहा गया, और एक माह का समय मिलेगा, बाद में शिक्षकों से दस विकल्प के आधार पर सॉफ्टवेयर से पदस्थापन किया जाएगा। यही है, दस विकल्प के आधार पर सॉफ्टवेयर से। तो जैसे सॉफ्टवेयर की बात आ गई तो वहीं आ गया आपका क्या, randomisation. क्लियर है? यह यहाँ इन्होंने खोल के नहीं कहा। आगे ये दूसरे खबर में यहाँ कह दिया है कि दस विकल्प के आधार पर सॉफ्टवेयर से स्थानांतरण होगा, तो दस विकल्प तो लिए जाएंगे, लेकिन कहां तक विकल्प लिए जाएंगे आपको पहले ही बता चुका हूं कि पंचायत तक आपको लिया जाएगा। लेकिन पंचायत के अंदर बहुत सारे स्कूल न होते हैं, आपको आपको पहुंचा दिया, अपने आवेदन करके खुद को पहुंचा लिया पंचायत वाले पॉइंट पे, लेकिन अब यहां से पंचायत से आपको रेंडमाइज, यही रेंडमाइज किया जाएगा सॉफ्टवेयर के माध्यम से। और एक पंचायत में जिस स्कूल में वैकेंसी होगी और आपकी एलिजिबिलिटी बनती होगी, आपकी वरीयता क्रम वहां सूटेबल होगा, वहां वो उस अनुसार आपकी कोटि अगर वहां सूटेबल होगा, ये रेंडमाइज करेगा और इस पूरे पंचायत में आपको जहां तहां दे देगा। तो एक पंचायत का रेडियस मुश्किल से तीन से ज्यादा से ज्यादा तीन किलोमीटर के करीब का होता है, तो बहुत ज्यादा नहीं है। आप मुझे कैसे ये काम कैसे करेगा, आप जिला चुनिएगा, कोई जिला चुनिएगा, जिला में आप अनुमंडल चुनिएगा, अनुमंडल में आप प्रखंड चुनेंगे और प्रखंड में आप पंचायत चुनेंगे। तो आपका आप पहुंच कहां तक गए, अपने आवेदन के माध्यम से आप कहां तक पहुंच गए, दस विकल्पों के माध्यम से कहां पहुंच गए, आप पंचायत तक पहुंच जाएंगे। और यही पंचायत जब आप पहुंच जाएंगे, यहाँ सॉफ्टवेयर का काम स्टार्ट होगा और यहीं से रेंडमाइजेशन की प्रोसेस आरंभ होगी। क्लियर है? अब आते हैं थोड़ा दूसरे खबर को देख लेते हैं। यहाँ फिर वही खबर कह रहा है कि सॉफ्टवेयर के माध्यम से शिक्षकों के स्थानांतरण की तैयारी है। यहाँ देख लेते हैं आगे रेंडमाइजेशन कहाँ शब्द यूज हुआ है। राज्य में सक्षमता परीक्षा पास शिक्षकों और बिहार लोक सेवा आयोग से नियुक्त अध्यापकों समेत पुराने वेतनमान वाले शिक्षकों का स्थानांतरण विद्यालय आवंटन सॉफ्टवेयर से रैंडमाइजेशन के आधार पर होगा। सॉफ्टवेयर का निर्माण जल्द पूरा हो जाएगा। यह निर्माण की अंतिम प्रक्रिया में है। सॉफ्टवेयर के माध्यम से स्थानांतरण के लिए शिक्षकों से आवेदन, ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। और वहीं स्थानांतरण पदस्थापन नीति के तहत अब राज्य के सरकारी विद्यालयों में कार्यरत शिक्षक अब गैर शैक्षणिक कार्य में नहीं रहेंगे, क्योंकि यहाँ से एक अलग खबर हो गया है। हमारा जिससे लेना देना है, जिस खबर से वीडियो का जो उद्देश्य है, मैं हम आगे भी प्रतिनियुक्ति की बात है, इसके लिए अलग कभी समय मिलेगा तो हम आप तक वीडियो बना देंगे। लेकिन यहाँ बात है हमारे आवेदन और ट्रांसफर और पोस्टिंग की। जितने भी विशेष शिक्षक हैं सबका रेंडमाइजेशन होगा, लेकिन रेंडमाइजेशन कहाँ से होगा? मान लीजिए कि आप चले गए पंचायत स्तर पर चले गए, वहां से बोल जाए जी आप इस स्कूल में जाइए, आप इस स्कूल में जाइए, आप इस स्कूल में जाइए। एक पंचायत में विद्यालयों की संख्या कहाँ होती है? मुश्किल से तीन से चार किलोमीटर का रेडियस में होता है, रेडियस में होता है। तो वही पंचायत स्तर पे ही ये रेंडमाइजेशन का जो प्रोसेस होगा वहां आपको लगेगा, रेंडमाइजेशन से होगा। लेकिन आप विद्यालय स्तर तक नहीं, आप पंचायत स्तर तक पहुंचेंगे। फिर दोबारा दोबारा कह रहा हूं कि किसी भी भ्रम में और परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप एक पंचायत में पहुंच गए, जो भी विद्यालय के लिए सूटेबल होगा वहां वो रेंडमाइजेशन के माध्यम से पहुंचा देगा। तो ये है खबर, और इस खबर के पीछे ये आपका विश्लेषण है और इसका आधार क्या है और इसका प्रमाण क्या है कि कैसे मैं कह रहा हूं कि पंचायत स्तर तक पहुंचेंगे। आइए देखते हैं। जब आप हमने ये जो संकल्प देखा था पिछले दिनों और जिसके लिए गजट निकला था, उसमें ये कहा गया था, ये बात बताई गई थी, सबके लिए कहा था कि जहां स्थानांतरण किया जा सकेगा। तो ये विकल्प है ना, ये क्या है? यह देखिए विकल्प के पंचायत, नगर निकाय, प्रखंड, अनुमंडल, जिला। यानी ये काम कैसे करेगा? आप उसी तरह नहीं, यानी प्रखंड तक पहुंचेंगे। फिर मैं आपको बता रहा हूं, जिला से अनुमंडल जाएंगे, अनुमंडल से प्रखंड, प्रखंड से आपको नगर निकाय या पंचायत, और वहां से आपको जो रेंडमाइजेशन वाला प्रोसेस है वो आपको शुरू होगा। यहीं से रेंडमाइजेशन आपका होगा और रेंडमाइजेशन के तहत आप अपने विद्यालय में जाइएगा और आपको विद्यालय वो आवंटित कर दिया जाएगा। तो ये है साक्ष्य, और इसी के आधार पर अखबारों ने ये खबर निकाली है और उन्होंने खबर यह निकाला है कि कब आपका आवेदन के लिए जो पोर्टल है वो सामने आ जाएगा और कब आप आवेदन करेंगे, सॉफ्टवेयर कब तक तैयार हो जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं जल्दी ही नए कंटेंट और नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।